आज हम बात करते हैं डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग की यह नुमेरिकल के हवाले से मैं आपको समझाने चाहरा हूँ अच्छा डिफ्रेक्शन ग्रेटिंग क्या होती है कि लास देखिए बड़ी असान सी बात है कि शीशे की प्लेट होती है हमारे पस और इस शीशे की प्लेट के अंदर हमारे पस यह जो वर्टिकल लाइन्स हैं सिर्फ यह वर्टिकल लाइन्स होती है यह होरिजन्टल लाइन तो मेरी कॉपी की लाइन्स है तो यह वर्टिकल लाइन्स लेगे होती है बहुत इनके दरम्यान गैप बहुत कम होता है बहुत नेर Lines हैं, यह Lines किसे तोर पर काम कर रही होती है यह Lines काम कर रही होती है Sharp Edges की तो निवगरे की दियरी है हमें कि दो है टे-उरी किसी Sharp Edges ते के just Senider Kathryn किन मेरे उकम कर दो चाप्टर दियर जाती है जाली की तरह है एक लेटिस की तरह है एक जाली की तरह आपको नजर आ रही है ठीक है तो इसमें जो दो लाइन्स हैं इन दो लाइन्स के दरम्यान जो गैप है किसी भी दो लाइन्स के दरम्यान जो गैप है वो कहलाता है उसे हम कहते हैं डी स्मॉल डी है जो फार्मॉले के अ और इसे हम कहते हैं स्पेसिंग बिट्वीन दा लाइंज राइट अचा ठीटा क्या हूता है जब लाइड इस पेस में से गुजरती है दो लाइंज के दर मैं यह तो यह लाइड जो शार्प एजिस के तौर पर एक करें इसमें से गुजरते हो लाइड बैंड करती है तो वो बनाती है वह एंगज को हम ठीटा कहते हैं तो इसको मैंने और भी एशन या एंगल, कहते हैं हम लोगद अच्छा जो लाइट है इसकी विखने को लेम्डा कह रहे हैं तो जो लाइट, यम उन्ट बैर उमसे की तो किया करते है कि की लैंस में चिजार के हम उसका इंटरफेरंस नोट करते हैं तो वह जो इंटरफेर्रेंस होता है वह सेकंड और थिय तो थीर उसको में म से रि प्रिजेन करते हैं तो यह जो हमारा M है यह हमारे पास कहलाता है fringe का order कहलाता है अच्छा diffraction के अंतर एक खास बात ज्याद रखीगा जो के मैंने numerical जिसरा अपलोड कर चुका हूँ यंग double slit के interference of light के ठीक है तो यंग double slit interference of light है interference में M की value 0 से start होती है जबके diffraction में M की values 1 से start होती है इसका मतलब यह है कि अगर मैं diffraction में कहूँ first diffraction तो M की value 1 अगर मैं कहूँ second diffraction तो M की value 2 third diffraction तो M की value 3 तो straight first का मतलब 1 second का मतलब 2 और third का मतलब 3 जबके interference में इससे जड़र डिफरेंट बात होती है वहां value 0 से start हो रही थी है, वहां first value 0 होती है, और second value 1 होती है, तो यह difference, प्लीज जात रखिए का, कि diffraction के numericals के अंदर, आपकी M, first order का मतलब one ही होगा, second order का मतलब two होगा, ठी होगा, ठी होगा, ठी होगा, ठी होगा, ठी है, अच्छा, नॉर्मली होता है यह कि numerical के अंदर जो चीज आपने समझ नहीं है, जो थीयोरी में आपको आपको समझा जाने चाहता हूँ, वो यह है कि जो ग्रेटिंग होती है, यह जो जाली होती है, शीशे की प्लेट होती है, इसके ओपर लिखा होता है कि कितनी lines इसके अंदर ड्रॉ की गई है, में साथ के दो पर हमें numericals के अंदर रिजिसरा दिया जाता है, वो हमें कहेगा कि आपको जो हम grating provide कर रहे हैं, वो जो grating है, वो हम से कहता है कि 400 lines mark की हुई हैं उसके अंदर पर मिली मीटर, यह किसी question में वो कहता है, एक example में हमें वो कह रहा है, कि उसने 10,000 lines mark की हुई है पर सेंटी मीटर, तो यह सारी चीज़ हैं, basically क्या है, यह grating कैलाती है, ठीक है, तो numerical के अंदर हमें ग्रेटिंग दियो होती है, तो करनी होती है, यह class यहाद रखिएगा D की, बस numerical में total जान इतनी ही है, कि आपने grating से D कैसे निकालना है, grating से D निकाल लिया, formula आपके सामने, इसमें आपने put करना है, आपका answer straight ahead आए जाएगा, ठीक है, तो मैं आपको बताता हूँ कि इसको किस तरीके से आपने में करना है, अच्छा जी, अब grating से D कैसे निकालेंगे, देखिए, बहुत ही simple procedure, इसको आप note कर लिए, जो कि तमाम numerical में इसी तरीके से follow किया जाएगा, वो तरीका यह है, कि first करते हैं, जिसे हम पहले बात के ले रहते हैं, कि हमें एक grating दी हुए है, उसने लिखा हुए कि जो grating है, व बहुत simple सी बात है, देखो कैसे, आपने लिखा 2000 lines, और यह जो centi है, centi का मतलब क्या होता है, centi का मतलब होता है, 10 raise to power minus 2, यह centi prefix है, और साथ में meter है, तो आपने meter लिख दिया, तो आपने centi की value पुट कर दी, यह मैं आपको बता रहेता हूँ, कि जो 10 की power minus 1 होती है, उसे हम कहते हैं, dashi, और small d से represent करते हैं, 10 की power minus 2 को हम कहते हैं centi, और इसको small c से represent करते हैं, 10 की power minus 3 को हम लोग कहते हैं mili, और इसको हम represent करते हैं small m से, तो अब centi है न, centi small c, तो 10 की power minus 2, तो मैंने centi prefix की value 10 की power minus 2 रख दी, मेरा खाल है बहुत असान है, अगर कहीं पर mili लिखा होग वो आपको बताएगा D की वेलियो कैसे निकालने है अपने D this implies that D आसे निकालने है कि जैसे अपने यह आंसर लाइन सपर मेटर में कनवर्ट के इसको रहसी प्रोकल कर दो क्या मतलब कि 10 की पावर माइनस 2 को आप डिवाइड कर दो 2000 से that's it बस यह D निकालाया अब यह कैलकुलेटर आपको जवाब दाएगा जब आप कैलकुलेटर में इसको पुट करेंगे तो आपका जो जवाब आजाएगा वो आजाएगा 5 exponential minus 6 meters that's it यह आपका जवाब आगया तो यह आपने D की वेलियो निकाली प्रोसीजर बहुत असान है इसको रिपीट करके देख लिजेगा ठीक है अब मिसाल के तरह पे मैं दूसरी वेलियो ले लेता हूं जिसरा मैंने आप पताया कि कोई grating वो देगा 400 lines per mm अब इसको कैसे convert करेंगे इसका procedure बिल्कुल इसी तरी किसे कि आपने grating लिखी कि जो आपको grating दी हुई है grating that is equals to 400 lines per mm राट क्लास तो मैंने क्या पता है सबसे पहले इस mm को मेटर में convert करेंगे और इसका procedure मैंने क्या पता है कि आपने 400 lines लिखा और आपने यह जो prefix है अच्छा यह मीटर को मेटर रहे थे यह जो आपने 10 की पावर माइनस 3 तो आपने 10 की पावर माइनस 3 पुट किया बस that's it इसके बाद अगले step में आप दी निकालने वाले और वो डी कैसे निकलेगा कि आपने 10 की पावर माइनस 3 को डिवाइड कर दिया किसे 400 से ठीक है तो यहां से आपके पास आजएगा this become 2.5 और this become शायद exponent माइनस 5 चेक कर लीजएगा मैं बगार calculator के इस पर कर रहा हूँ ठीक है तो यह आपके पास आजएगी d की value meters में राइट क्योंकर reverse किया आपने तो lines खत्म और meter को पर चला गया इसी तरीके से अगर कहीं आपके पास लिखा हुआ है 10,000 lines per centimeter तो आप कैसे convert करोगे आपने लिखा 10,000 lines upon अपसेंटी का मतलब पर 10 to power minus 3 और यहाँ पर आगया meter जैसी यह जवाब आया अब next step पे आपने d कैसे निकाला आपने इसको reciprocal कर दिया d is equal to 10 to power minus 2 को आपने 10,000 से divide कर दिया that's it आपका जवाब बजाएगा 1 exponential 1, 2, 3, 4 and 5, 6 minus 6 ठीक है यह meter आ जाएगा यह d आ गया इस बा कर दोशखर आपने आपका जाँ लग झादी का पाल आप मेरा आपका पका थएवाब कि अवाब टौह सスमेंटी को आपका ज Bill